फक सेक, क्या गेम था भाई, क्या गेम था, क्या गेम था, क्या गेम था। मतलब शब्दों में बयां नहीं किया जा सकता ये गेम। अगर आप Man City फैन हो तो आपका हार्ट ब्रेक हुआ होगा डेफिनेटली। अगर आप Real Madrid फैन हो आपको समझ में नहीं आ रहा होगा कि आप अपनी खुशी बयां कैसे करें, क्योंकि ये गेम, ये रिजल्ट, ये परफॉर्मेंस, टैक्टिक्स भाई, टैक्टिक्स, वो सब चीजें सब बकचोदी, वो सब बकचोदी है भाई, सब बकचोदी है। Mentality makes you win games भाई, mentality wins, you know, makes you win games. और ये चीज एक बार फिर, एक बार फिर इस मेंटालिटी मॉन्स्टर वाले क्लब ने प्रूव करके दिखा दी। No one was giving them a chance. जब वो Mahrez ने गोल स्कोर किया ना, no one gave them a fucking chance. Everyone in the chat was abusing, everyone in the chat was ranting, everyone in, in, in the chat was abusing us as well, जितने भी हम पैनलिस्ट बैठे थे। और मेरा रिएक्शन सभी जाके, सभी ने जाके देख ही लिया होगा दिव्यांश की स्ट्रीम पे, ठीक है ना। सबको लग रहा होगा कि Mohak being so toxic. No bro, मैं अपने दिल में चीजें नहीं रखता। मैं कंटेंट क्रिएटर बाद में खुद को समझता हूँ, पहले मैं एक फुटबॉल फैन हूँ और मैड्रिड मेरा क्लब नहीं है। सेम चीज अगर बारसा के लिए मैड्रिड फैंस बोल रहे थे तो मैं तब भी उस चीज पर रिएक्ट करता वैसे ही। Madrid deserves to go through. Madrid, कोई अगर, कोई भी अगर इस सीजन मैड्रिड की जितनी भी अचीवमेंट्स हैं उन पर सवाल निशान खड़े करने की कोशिश करेगा ना, तो भाई you, you are not a football fan. मैं किसी भी तरीके से मैड्रिड या सिटी की परफॉर्मेंस या उन्होंने जो अचीव किया है उस पर सवाल खड़े नहीं कर सकता, because they thoroughly deserves it. Madrid की यूसीएल की राह आसान नहीं रही है। पहले राउंड ऑफ 16 में आके उन्हें पीएसजी मिल गई, उसके बाद क्वार्टर फाइनल्स में आके उन्हें चेल्सी मिल गई और सेमीफाइनल में आके उन्हें Man City मिल गई। तुम्हारे स्क्रीन पे दिख रहा है तुम्हें कि जो फेवरेट्स थे ना उसमें सिर्फ 6%, सिर्फ और सिर्फ 6% चांस दिया गया था Real Madrid को, क्योंकि कार्लो ancelotti एवर्टन से वापस आए थे। Carlo Ancelotti will be playing his fifth UCL final. Carlo Ancelotti पांचवी बार यूसीएल फाइनल में गए जा रहे हैं। इसके साथ liverpool के अगेंस्ट ही उनका तीसरा फाइनल होगा। 2005 में हुआ था, 2007 में हुआ था और ये अब उनका तीसरा यूसीएल सेमीफाइनल, वो सॉरी फाइनल होगा liverpool के अगेंस्ट। उसमें से पिछले वाला दो में एक वो जीते थे, एक वो हारे थे, जो फेमस इस्तांबुल पे हुआ था, जहां थ्री नील की लीड लेने के बाद उन्होंने बॉटल कर दिया था। वेलवर्दे, कामाविंगा, Rodrygo, विनीशियस, वलेहो, डैनी सेबायोस, ये Ferland Mendy, of course how can I forget Ferland Mendy भाई। अगर वो गोल लाइन क्लियरेंस, क्लियरेंस नहीं की होती फरलैंड मेंडी ने तो नहीं होता कुछ।
ये जितने भी नाम मैंने लिए ना भाई, मैड्रिड का future is very safe, literally it's very safe. I tell you the reason why. ये बंदे हो सकता है उतने टैलेंटेड बंदे ना हो in comparison to the upcoming talent जो भी वर्ल्ड फुटबॉल में होंगे, इनसे बेटर भी हो सकते हैं, but these guys know the responsibility, these guys you know take pride in representing a club like Real Madrid. And with that I tell you just one more fact कि Manchester United is the only team from Manchester to win the UCL title in a blue shirt. Beat that shit. <laughs> बहुत ही तगड़ा वेंटर है। Manchester United even after not playing in the UCL final for the last 10 seasons are the only team to play and to win the Champions League final from Manchester. We are the only team. We are the only team to win the infamous treble, जो कि Liverpool तोड़ सकती है हमारा गुमान, ऑब्वियसली वो किसी को पता नहीं है। Coming back to Real Madrid, भाई इतने चांस क्रिएट कर रहे थे शुरू में, इतने चांस क्रिएट कर रहे थे। मैंने दिव्यांश को बोला था कि मुझे सही नहीं लग रहा है, मुझे सही नहीं लग रहा है, ये चीजें जैसे चल रही हैं, they are wasting too many opportunities, they are wasting too many opportunities. और फिर मारेस का वो गोल आता है, मारेस के गोल से जो रही बची कसर थी वो भी पूरी हो गई कि उन्होंने एक सकर पंच मार दिया Man City ने। उस वक्त पे कोई और टीम होती नहीं होता कमबैक, नहीं होता कमबैक, मैं लिख के देता हूं नहीं होता कमबैक, चाहे कोई भी बनी रहे, चाहे बायर्न बनी रहे, चाहे you know city बनी रहे, चाहे Liverpool बनी रहे, चाहे you know United की वो टीम बनी रहे जो उस टाइम पे थी हमारी टॉप टीम, क्योंकि ये सिटी की टीम आसान नहीं है भाई हराना इस टीम को। These guys are so talented. कल भी वो बहुत अच्छा खेले, Bernardo Silva was pissing fire. Kyle Walker भाई जब तक वो फील्ड पे था तब तक वो आग मूत रहा था। काइल वॉकर के जाने के बाद थोड़ा मोमेंटम पकड़ा मैड्रिड ने, बट मैड्रिड ने सब्स्टिट्यूशंस जो किए भाई इतने पिन पॉइंट थे, इतने पिन पॉइंट थे। Rodrygo ने आकर दो मिनट में दो गोल स्कोर कर दिए, कामाविंगा ने आकर पूरे गेम की दिशा और दशा चेंज कर दी, डैनी सेबायोस ने आकर जो काम उसको दिया गया था वो किया। एडर मिलिटाओ, सब कह रहे थे कि डेविड अलाबा नहीं है, हम सबने देखा था कि कैसे कि कैसे गंदगी मचाई थी एडर मिलिटाओ ने पहले वाले लेग में जब एहतियात पे खेल रही थी टीम इनकी, लेकिन Eder Militao played through pain, pain और एडर मिलिटाओ ने भाई कल वो काम जो आप एक मैड्रिड प्लेयर से चाहते हो, एक्सपेक्ट करते हो, देखना चाहते हो, वो सब करके दिखाया। डैनी कार्वाहाल, मैं बहुत क्रिटिकल रहा हूं डैनी कार्वाहाल के रिगार्डिंग के भाई he hasn't got the legs for this वो, बट डैनी कार्वाहाल भाई भाई वो सो गुड। कार्लो ancelotti ने कल एक बात बोली कि yes the future is safe, yes the future upcoming stars are very good, but that won't change the fact कि कैसेमीरो, Kroos और Modric ये तीन बहुत क्रूशल रहेंगे, रहे हैं। और देखो यार, सबको लग रहा था कि मैड्रिड प्रेशर में होगी, प्रेशर में होगी, भाई Benzema और कैसेमीरो हंस रहे थे एक दूसरे को जब सिटी का कॉर्नर गया था, तो they were never worried about it even after going one nil down. पता है सबसे इंपॉर्टेंट चीज पता है क्या होती है एक टीम को सक्सेसफुल होने के लिए? कि उनकी टीम में यूनिटी कितनी है, उनकी टीम जो फील्ड पे है उसके बाद उसके अलावा जो उनके प्लेयर्स डगआउट में बैठे हैं वो कितना पुश कर सकते हैं प्लेइंग 11 वाले प्लेयर्स को या फिर जो फील्ड पे खेल रहे हैं उन प्लेयर्स को। भाई Marcelo, David Alaba, everyone was pushing you know each and every player of Real Madrid. Even after being substituted Casemiro was pushing them. Once again क्या किया मैड्रिड ने? मैड्रिड ने मोमेंट में गेम पलट के रख दिया। और फुटबॉल इसीलिए क्रिकेट और बाकी स्पोर्ट्स ज्यादा सेलिब्रेट किया जाने वाला स्पोर्ट है, क्योंकि यहाँ पे आपको वो 15 से 20 सेकंड का जो एड्रेनलिन रश रहता है ना भाई, आप उसको कंट्रोल नहीं कर पाते, आप उस मोमेंट में कुछ भी किसी भी तरीके से रिएक्ट कर सकते हो। आज अगर Real Madrid की जगह Man City गई होती तो Man City के फैंस अभी जैसे Real Madrid के फैंस ने, फैंस ने सेलिब्रेट किया है तो वो वैसे सेलिब्रेट कर रहे होते। But kudos to Man City के वो यहाँ तक आए, उनकी भी राह आसान नहीं रही थी। उन्होंने पीएसजी को हराया, उन्होंने आरबी लाइप्जिग को हराया ग्रुप स्टेज में, उसके बाद यहाँ पे round of 16 sorry quarter finals में आके उन्होंने एटलेटिको को हराया और वो यहाँ पर बहुत करीब आकर चूक गए जीत से। लेकिन वंस अगेन वही वाली बात है कि किस्मत और you know किस्मत साथ उनका देती है जो कि खुद पे भरोसा करते हैं, जो कि खुद को उस लिमिट तक पुश करते हैं जहाँ किस्मत आकर उनसे बोले कि नहीं भाई, now it's my turn to return the favour, क्योंकि तुम्हारा जो काम था वो तुमने किया, तुमने मेहनत की। ऐसा नहीं कि सिटी की टीम ने मेहनत नहीं की, लेकिन मैड्रिड ने ज्यादा मेहनत की आज की गेम में, स्पेशली आखिरी के जो 10-15 मिनट थे भाई, Madrid were all over Man City. और देखो यार, तुम्हारी स्क्रीन पे भी वो टाइम आ रहा होगा और वो प्रेडिक्शन आ रहा होगा कि एटी नाइन्थ मिनट का प्रेडिक्शन था वो, सिटी के फेवर में 99% लोग वोट कर रहे थे कि सिटी जीतेगी और 1% कर रहा था वो एक, एक पता नहीं जुमला के जो बस देखना चाहता था कि मैड्रिड क्या कर सकती है, क्या मैड्रिड जीत सकती है। वो 1% चांस ने पूरा गेम पलटवा के रख दिया। फर्क नहीं पड़ता कि 99 लोग आप पे भरोसा कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, लेकिन अगर एक आदमी आप पे भरोसा कर रहा है ना, तो उस एक आदमी के भरोसे के लिए आपको अपनी लिमिट पुश करनी पड़ती है। और मैड्रिड के प्लेयर्स ने वो करके दिखाया। वो 1% जनता जो उनके साथ खड़ी थी वो कब बदल कर 100% होगी पता ही नहीं चला। Rodrygo, कल कार्लो ancelotti ने मैच से पहले ना एक बहुत ही अच्छी चीज बोली थी कि फर्क नहीं पड़ता कि कौन मैच शुरू करेगा, फर्क इससे पड़ता है कि मैच खत्म कौन करेगा। और मैच जिन लोगों ने खत्म किया ना, वो डिफरेंस मेकर थे, चाहे वो कामाविंगा हो, चाहे वो आपका सेबायोस हो, चाहे वो आपका Rodrygo हो। देखो विनीशियस का गेम काफी एवरेज रहा ये वाला, क्योंकि विनीशियस को बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली थी, but Vinicius was pretty wasteful. City could have equalised, City ने एग्रीगेट स्कोर लाइन इक्वलाइज कर दी होती अगर फर्नांडिनो ने वो टैप इन मार दिया होता। बट वही वाली बात है कि Rodrygo को भी, सॉरी Rodrygo कह रहा हूं मैं, विनीशियस को भी टैप इन मारने का मौका मिला था सिमिलर रेंज से, उन्होंने भी मिस कर दिया था। मैच के बाद इफ्स और बट्स नहीं चलते, हम चाहे कितना भी डिस्कस कर ले टैक्टिक्स के बारे में, भाई ये गेम जो होते हैं ना, ये इतने टेंस गेम जो होते हैं, इसमें टैक्टिक्स काम नहीं आती, इसमें काम आती है मेंटेलिटी। और वही आज हमें एक बार फिर देखने को मिला। Rodrygo ने मैच के बाद बोला कि we were dead but this shirt always pushes you to your limits, और हम इसीलिए जीते हैं। और भाई कितना देख के अच्छा लगता है ना कि यंग टैलेंट्स जो जर्सी पहन रहे हैं उसके क्रेस्ट की वैल्यू समझें। मैं एक यूनाइटेड फैन हूं, मैंने अपनी टीम को उस फेज में देखा है और मैं देख रहा हूं जहां हमारे प्लेयर्स हमारे बैच को, हमारे फैन बेस को फॉर ग्रांटेड लेते हैं। Real Madrid का एक एक प्लेयर फैंस को शुक्रिया बोल के गया फील्ड से। Fans were chanting their name even after being one nil down, you know आज की रात वो पूरी रात चीयर करते रहे और वो चीयर्स का फेवर जो था वो Real Madrid ने रिटर्न करके दिया। अब चाहे वो इंडिविजुअल ब्रिलियंस से आया हो, चाहे वो टीम से आया हो, कुछ फर्क नहीं पड़ता। Madrid are into the finals, वहां Salah ने पोस्ट भी कर दिया, let's settle the score this time. तो भाई बहुत ही तगड़ा मैच होने वाला है, क्योंकि मैड्रिड और Liverpool का जो मैच हुआ था जिसमें बेल ने दो गोल मारे थे, Benzema ने एक गोल मारा था, कैरियस की हरामजदगी थी, रामोस ने Salah का शोल्डर तोड़ा था, और वो एक मलाल तो होगा Salah के मन में, वो एक रोष होगा, आक्रोश होगा Salah के मन में, और Liverpool के मन में भी होगा कि भाई हमें अपना स्कोर सेटल करना है। लेकिन भाई इस मैड्रिड टीम को देखकर ना मुझे 99 ट्रेबल विनिंग टीम की याद आती है, क्योंकि मैंने वो ऑब्वियस सी बात है, मैं तब 5 साल का था, फुटबॉल तो मैंने 2005 से देखना शुरू किया, बट मैं जब वो डॉक्यूमेंट्री देखता हूँ ना 19 वाले सीजन की, सेम चीज की थी भाई यूनाइटेड ने, चाहे वो बायर्न के अगेंस्ट फाइनल वाला कमबैक हो, चाहे वो you know Juventus के अगेंस्ट वाला कमबैक हो, चाहे वो barcelona के अगेंस्ट वाला 3-3 वाला ड्रॉ हो, हम कभी भी मोमेंटम में नहीं थे थ्रू आउट द गेम, लेकिन हमने वो डिटर्मिनेशन, वो स्पिरिट कभी हमारे मन से जाने नहीं दी। हमने सारे गेम्स में कमबैक करके गेम जीते और मैड्रिड ने इस साल वही किया है। मैड्रिड पहले लेग में पीएसजी से पिछड़कर आई, सेकंड लेग में आकर अपने होम पे गोल खा लिए, लेकिन फिर भी Benzema ने हैट्रिक स्कोर की और Benzema ने टाई किल कर दिया, वो गेम जीत गए। वो अगले राउंड में आए, उन्होंने क्या किया, उन्होंने चेल्सी को 3-1 से हराया उनके होम पर, लेकिन चेल्सी ने आकर 3 गोल मार दिए, चेल्सी ने आकर 3 गोल मार दिए। मैड्रिड आ गई प्रेशर में, क्योंकि मैड्रिड कर गई लेग अपने होम पर थ्री नील डाउन जाने के बाद। मैड्रिड ने क्या किया, मैड्रिड ने 2 गोल स्कोर किए, टाई का पूरा चेहरा ही पलट के रख दिया। कौन था करता धरता उस पूरी टीम का? आ, आपका करीम Benzema.
उसके बाद यहाँ पर हम बात कर, करते हैं दोबारा से अब एक और इस फिक्चर की। सिटी फोर थ्री की लीड लेकर आई बर्नाबाउ पे। मैड्रिड ने क्या किया, पहले कंसीड कर लिया, उसके बाद क्या किया, दो गोल स्कोर कर दिए, उसके बाद एक्स्ट्रा टाइम में जाकर पेनल्टी स्कोर कर दी। पंद्रह मिनट के अंदर पूरा चेहरा बदल के रख दिया पूरे टाई का। तो भाई I think even if you are a Barca fan, even if you are a hater, मतलब हेटर वो होता है ना कि भाई नहीं देख ही नहीं सकते, आपको एक चीज तो एक्सेप्ट करनी पड़ेगी कि ये मैड्रिड की टीम कुछ स्पेशल है और ये मैड्रिड की टीम लक के भरोसे ना लीग जीती है ना लक के भरोसे यहाँ तक आगे तो फाइनल तक आती है, क्योंकि लक भी, लक जो होता है ना आपका एक वक्त पे आके आपका साथ देना छोड़ देता है और लक देता उसी का साथ है जो कि अपनी लिमिट तक पुश करता है खुद को जाके। यहाँ पर मैं पता है मैं इसको जो थ्री पीट वाली आपकी टीम थी ना यूसीएल वाली, सारे मैड्रिड फैन से मैं बोलना चाहता हूँ, मैं उससे ऊपर रखता हूँ इस टीम को। उसका वजह मैं आपको देता हूँ क्यों, क्योंकि उस टीम में आपके पास लीडर्स थे, मेंटालिटी मॉन्स्टर्स थे, बेल अपने पीक पे, Ronaldo अपने पीक पे, रैमोस अपने पीक पे, क्रूज अपने पीक पे, Modric अपने पीक पे, कैसेमीरो you know उस टाइम पे बीस्ट बना हुआ था, कार्वाहाल अपने पीक पे, मार्सेलो अपने पीक पे, राफेल वरान अपने पीक पे। आपकी टीम भाई, टीम्स का मुत जाता था Real Madrid को देखकर। आज की टीम में बता दो कितने ऐसे प्लेयर्स हैं जो कि लीडर हों एक्चुअल में। डेविड आल्बा आज खेल नहीं रहे थे, लेकिन सोचो जो आपके वर्ल्ड क्लास प्लेयर्स बन सकते हैं वो जब ऐसी परफॉर्मेंस डिलीवर करते हैं ना तो भाई रिस्पेक्ट बढ़ती है उन प्लेयर्स के लिए। और मैड्रिड एक, एक ऐसा क्लब है जो कि हारना नहीं सिखाता। बहुत सारे लोग मैड्रिड की मेंटालिटी पे क्वेश्चन करते हैं कि भाई वो अपने लेजेंड्स को you know बस के अंडर नीचे फेंक देते हैं और ये करते हैं वो करते हैं। मैड्रिड का एक ही मोटो है जिंदगी का कि उन्हें जीतना है, और जीतने के लिए आपको कभी-कभी अपनों को you know कष्ट देना पड़ता है, और वो उन्होंने दिया भी है, चाहे कितनी बार भी हो। बहुत सारे लोग अभी बेल के बारे में बोलते हैं, बट भाई कोई, कोई फर्क नहीं पड़ता। सीजन के एंड में अगर आप you know आप ला लीगा जीत रहे हो और आप यूसीएल ट्रॉफी जीत रहे हो, क्या फर्क पड़ रहा है? ट्रॉफी तो मैटर करेंगी ना। तो that's what I am saying. और भाई फिर से मैं एक बार और बोलना चाहूंगा कि जितने भी लोगों ने अनसब्सक्राइब किया है one MUFC को, कोई फर्क नहीं पड़ता बॉयज, कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं पाँच सौ आदमी कम करवा लूंगा अपने चैनल पे, लेकिन मैं टॉक्सिक वाला जो कमेंट एटमॉस्फेयर होता है ना, जो कल हो रहा था वहां पे, बस मैं वो, वो बिल्कुल भी वो नहीं करूंगा टॉलरेट। और आप मुझे चाहे खुद को टॉक्सिक बोले, you know ये बोले कि मोहक गाली देता है, ये जो भी देता है, भाई मैं ऐसा ही हूँ। मैं एक फैन हूं, मैं एक फैन की तरह रिएक्ट करता हूं और वैसे ही मैं करता रहूंगा। भले ही मेरे नंबर्स कम बढ़े, धीरे धीरे बढ़े, मुझे उससे फर्क नहीं पड़ता। कल का गेम मैंने थरली एंजॉय किया है। बर्नार्डो सिल्वा, काइल वॉकर, आपके you know जाओ कैंसेलो, रॉड्री और आपका you know Phil Foden, जितनी भी जितने भी प्लेयर्स हैं सिटी के, भाई kudos to you, kudos to the City fan base. Even as a rival I am saying this because I never wanted City, और मैं खुश भी इसीलिए इतना ज्यादा हूं कि हमें डर था कि कहीं सिटी फाइनल खेल के अगर liverpool को हरा देगी तो वो मैनचेस्टर में ट्रॉफी ले आएंगे यूसीएल की, वो हमारे लिए और ज्यादा फिर सरदर्दी वाली बात है। I am happy in that way. लेकिन Guardiola will definitely win a trophy. City in in future will definitely win the UCL trophy. It's it's going to happen. उसको कोई बदल नहीं सकता। liverpool भी तीस साल बाद जीती गई ना premierleague title, तो वो आप नहीं बदल सकते, जो होना होगा वो होगा। आप खुश रहो भाई इस बात को सोचकर कि आपने मैड्रिड का सुखा दिया था, आपने मैड्रिड का लिटरली सुखा दिया था। And Madrid were literally literally the fan base of Madrid was literally nervous कि कितना बैशिंग झेलने मिलेगी कि अभी चार दिन पहले ला लीगा टाइटल सेलिब्रेट कर रहे थे और हम कह रहे थे कि हाला मैड्रिड हमारे होम पे आओगे, हम हेल बना देंगे तुम्हारे लिए, लेकिन हेल ये हमारे लिए बन गया। तो भाई टेक प्राइड, because आपकी टीम इतने आगे तक आई है, आप अभी premierleague के टेबल में टॉप पे बैठे हुए। प्लीज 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 liverpool को टाइटल मत जीतने देना, प्लीज, तहे दिल से आपसे गुजारिश है मेरी, बॉटल मत करना। मैं आपको जीता देख सकता हूँ बट मैं liverpool को जीतता नहीं देख सकता एज अ राइवल। बट अगर liverpool जीतेगी तो वो थरली डिजर्व करेंगे, अगर liverpool यूसीएल जीतेगी तो वो थरली डिजर्व करेंगे, क्योंकि भाई जैसा आप खेल के आए हो liverpool वालों, उस आपके उस फुटबॉल के बेसिस पर आप पे कोई सवाल निशान खड़े कर नहीं सकता। You guys played well, that's why you guys in the final, that's why you guys are chasing the Premier League title till the very last date. तो भाई अगर वीडियो अच्छी लगी हो, अगर आपको सारे इमोशंस जो मैंने अपने एक्सप्रेस किए हैं वो पसंद आए हों, तो कमेंट करिएगा कि आपका क्या पहला रिएक्शन था जब वो Benzema ने गोल स्कोर किया आखिरी वाला, और जब Rodrygo ने जब वो ब्रेस मारा था तब क्या रिएक्शन था। वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। अगर आप, अगर आप वाकई में emotional content, fan content, actually में मैं टैक्टिकल कंटेंट बात ही नहीं कर रहा, आप देखना चाहते हैं, आप सुनना चाहते हैं ओपिनियन, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। अगर आप हेल्प करना चाहते हैं चैनल को फाइनेंशियली तो आप मेंबरशिप भी ज्वाइन कर सकते हैं। मेंबरशिप का बटन और you know हमारे लोगों के बगल में आता है वो, बाकी मैं लिंक भी पिन कर दूंगा कमेंट सेक्शन में। Till then good bye, take care and thank you so very much. रात में मिलते हैं मेरे लाइव स्ट्रीम पर, जहां मैं, दिव्यांश और बाकी लोग बैठकर बात करेंगे इस गेम के बारे में, मजे करेंगे, डिस्कस करेंगे। Thank you so much. Till then bye bye, take care and United are the only club in Manchester to win the UCL title. Also, United are the only team to complete the treble. I hope this stays as it is and will always keep the red flag flying high, guys, as Manchester United will never die.